नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है दोस्तों साल 2024 में कुल 5 ग्रहन लगे हैं जिसमें से पहला ग्रहन 25 मार्च को चंद्र ग्रहन के रूप में समाप्त हो चुका है दूसरा ग्रहन एक सुरिय ग्रहन के रूप में 8 अप्रेल को समाप्त हो चुका है ऐस तीनों ग्रहन में से कौन सा ऐसा वह ग्रहन है जो की भारत में दिखाई देगा इन सभी के विशे में हम आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं दोस्तों काफी सारे लोग लगातार यूट्यूब के कमेंट के जरिये या पूछ रहे हैं क्या आज की तारिख पर कोई ग्रहन है तो ऐसे में आज के इस वीडियो में हम इस विशे पर भी बात करेंगे तो दोस्तों वीडियो को सुरू से अंतक जरूर देखेगा दोस्तों चंडर ग्रहन और सुरिय ग्रहन बहुत ही ज़्यादा महत्पूर्ण घटना मानी जाती है माना जाता है ग्रहन के टाइम में और सूतक काल के समय में किसी भी परकार के सुब कामों को नहीं करना चाहिए इसी के साथ ही बहुत सारे ऐसे नियम होते हैं जिनका पालन करना ग्रहन के टाइम में जोती सास्त्र के हिसाब से आवस्यक माना जाता है तो ऐसे में ग्रहन का डेट और टाइम बहुत ही ज़्यादा महत्पूर्ण हो जाता है आपको बता दे कि सुरिय ग्रहन में ग्रहन लगने से ठीक 12 घंटे पहले सूतक काल लगता है और चंदर ग्रहन में ग्रहन लगने से 9 घंटे पहले सूतक काल लग जाता है ऐसे में अगर आपको ग्रहन का सही समय और सूतक काल पता है तो आप उसमें से 12 घंटे और 9 घंटे घटा करके सूतकाल का समय निकाल सकते हैं चलिए दोस्तों जानते हैं 2024 के बांकी 3 ग्रहन कब लगने वाले हैं और क्या आज की तारिक पर कोई चंद्र ग्रहन या सुरिय ग्रहन लगने जा रहा है दोस्तों आपको बता दे कि साल का दूसरा चंद्र ग्रहन 18 सप्टेमबर 2024 को सुभज 6 बच कर 11 मिनट से सुरू होगा यह ग्रहन 10 बच कर 17 मिनट तक चलेगा यह ग्रहन यूरोप, अफरिका, अमेरिका, पैसिफिक और अटलांटिक में दिखाए देगा यह ग्रहन भारत में नहीं दिखाए देगा दोस्तों इसके बाद अगला सुरी ग्रहन लगेगा जो कि 2 अक्टूबर को गांधी जयानती के दिन लगने जा रहा है 2 अक्टूबर को रात 9 बच कर 12 मिनट से रात 3 बच कर 17 मिनट तक ग्रहन लगेगा और यह ग्रहन अमेरिका, अटलांटिक और आक्टिक में दिखाई देगा यह ग्रहन भी भारत दोस्तों इसके बाद 17 अक्टूबर को साल का तीसरा चंद्र ग्रहन लगेगा और यह ग्रहन भारत अथवा विश्व के अन किसी भी देशों से दिखाई नहीं देगा यह ग्रहन महासागर में कुछ समय के लिए दिख सकता है ऐसे में दोस्तों यह ग्रहन काफी सारे जोती साथ्र इस ग्रहन को ग्रहन भी नहीं मान रहे हैं चलिए दोस्तों आप बात करते हैं क्या आज की तारिक पर कोई ग्रहन है झाल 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 झाल